नमस्कार किसान भाइयों, D Garden में आपका स्वागत है और आप बने हुए हैं डी धमा के साथ। किसान भाइयों, आज बात करने जा रहे हैं फटेरा के ऊपर, क्योंकि काफ़ी किसान भाइयों के कमेंट्स आए हैं कि हम इसे किस समय पर डाल सकते हैं अपने गन्ने की फसल में, और काफ़ी किसान भाइयों के कमेंट आए हैं कि इसे हम कीट लगने से पहले डालें या कीट लगने के बाद में डालें। तो इस बात पे आज हम चर्चा करने जा रहे हैं किसान भाइयों। इसको जब हम अपने गन्ने की फसल में डालते हैं तो हमारा उद्देश्य एक जो खास कीट हमारी फसल में जुलाई अगस्त में आता है, टॉप बोरर, उसके लिए हम इसको डालते हैं। और वैसे तो ये काफ़ी अन्य बीमारियों पर भी काम करता है, लेकिन जो खास इसका डालने का मकसद है वो केवल टॉप बोरर के लिए है। ये उसको अच्छी तरीके से काम करता है और रोक देता है। अब बात आती है किसान भाइयों इसके डालने की कि हम अपने गन्ने की फसल में इसे किस समय पर डालें। तो इसका जो सबसे अच्छा समय डालने का है वो ये है कि आप इसे 15 जून से 25 जून के बीच में आप इसे अपने गन्ने की फसल को दे दें, क्योंकि किसान भाइयों हमारा जो गन्ना पेडी है और हमने जो गन्ना पौधे की बुआई की है फरवरी मार्च में, उसकी हाइट इस समय तक इतनी हो जाती है कि उसमें फिर इसके बाद अंदर घुसना मुश्किल हो जाता है। तो ये सही समय है। अगर किसी किसान भाई की गन्ना पेडी या पौधा कुछ लगता है कि इतनी ज़्यादा हाइट नहीं है तो वो थोड़ा बाद में भी इसको दे सकता है। और जो हमारा गेहूं कटाई के बाद का गन्ना है किसान भाइयों, जो हम गेहूं काटने के बाद में बुआई करते हैं, उसमें आप थोड़ा बाद में भी दे सकते हैं। जब आप अपनी गेहूं कटाई के बाद के गन्ने की आखिरी खुदाई या जुताई कर लें, उसके बाद आप इसको उसमें डाल सकते हैं। क्योंकि ये कीट हमारा जुलाई अगस्त में आता है तो इस वजह से आप इसको कभी भी उससे पहले पहले दे सकते हैं। अब किसान भाई बात आती है कि हम इसे कीट लगने से पहले डालें या कीट लगने के बाद डालें। कुछ किसान भाइयों का मानना है कि हम इसे कीट लगने के बाद ही डालना चाहिए, क्यों क्योंकि काफ़ी महंगी दवाइयाँ हैं। हम पहले इसको डाल देते हैं, अगर हमारे फसल में कीट वगैरह नहीं आता है तो हमारे पैसे व्यर्थ जाएंगे। तो यहाँ पे किसान भाइयों एक बात मैं आपको बता देना चाहता हूँ, कुछ किसान भाइयों ने इसका तजर्बा भी किया हुआ है और वे जानते हैं कि जब भी हमारी फसल में कोई कीट ज़्यादा तादाद में लग जाता है तो हम कोई भी उस पर दवाई वगैरह डालते हैं, किसी भी तरह की दवाई उस पर इस्तेमाल करते हैं तो उसका बिल्कुल भी असर उस कीट पर नहीं होता है। असर क्यों नहीं होता है इसका कारण मैं आपको बता देता हूँ। किसान भाइयों, जब भी कोई कीट हमारी फसल में लगता है उसका पता हमें कब चलता है, ये सबसे अहम सवाल है। जब कुछ गन्नों की पोरियों के अंदर घुसकर वो कीट हमारे गन्ने की पोरी को चारों तरफ से अंदर से काट देता है, उसके ठीक तीन चार दिन बाद जो हमारे गन्ने के बीच की गोब है और उसके आसपास की पत्तियां हैं पीली पड़ करके सूखने लगती है, तब हमें पता चलता है कि हमारे खेत में कीट लगा हुआ है।
और तब हम उसकी दवाई वगैरह का इंतजाम करते हैं। लेकिन किसान भाइयों, उस समय तक बहुत देर हो चुकी होती है, क्योंकि वो कीट हमारे कुछ गन्नों को तो ख़राब कर चुका होता ही है, लेकिन हमारी जो गन्ने की पत्तियां हैं उसके पिछली साइड में कई हजारों की संख्या में अपने अंडे दे देता है और उन अंडों से काफ़ी बच्चे निकल करके जो हमारे ठीक ठाक गन्ने खड़े हुए हैं उनमें घुसकर उनको काटना शुरू कर देते हैं। और किसान भाइयों, तब तक हमारी दवाई का असर होता है, क्योंकि दवाई भी डालते के साथ ही असर नहीं करती है, कुछ समय लेती है, तो वो हमारे काफ़ी गन्नों को बर्बाद कर चुके होते हैं। तो इस तरीके से किसान भाइयों, हमें कई दिन बाद दवाई के डालने के बाद भी पता लगता है कि हमारे अगोले सूख रहे हैं, तो हम कहते हैं कि दवाई ने काम नहीं किया है। तब तक हमारी काफ़ी फसल बर्बाद हो चुकी होती है। तो किसान भाइयों, आप समय रहते इस दवाई का इस्तेमाल कर ले तो आपको उसका काफ़ी अच्छा रिजल्ट मिलेगा। तो इस तरीके से किसान भाइयों, आप अपनी फसल को बचा सकते हैं, समय रहते इसका इस्तेमाल करें। चलते चलते किसान भाइयों, यहाँ पे एक बात और बता देना चाहता हूँ कि बारिश का अगर मौसम है और काला बादल अगर किसी भी साइड से उठकर आ जाता है और हमारा काफ़ी सामान घर का बाहर पड़ा हुआ है, अगर हम ये सोच ले कि अगर बारिश होगी तभी उठाएंगे और बारिश अचानक तेज आ जाए तो हमारा काफ़ी सामान उससे भीग जाता है और ख़राब हो जाता है। लेकिन अगर हम काले बादल को देखकर पहले ही उस सामान को अंदर रख ले तो हमारा सारा सामान सुरक्षित बच जाता है। आप समझदार हैं, मेरी बात को समझ गए होंगे, तो आप समय रहते इस दवाई का इस्तेमाल कर लें और अपने गन्ने की पैदावार को काफ़ी अच्छे से बढ़ाएं। तो इसी जानकारी के साथ किसान भाइयों, उम्मीद करता हूं आज की जानकारी आपको पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो मेरी वीडियो को आप लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। एक नई जानकारी के साथ किसान भाइयों अगली वीडियो में फिर मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्कार।